Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज की वीडियो सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप IPO में अप्लाई करते हो या नहीं करते हो, आज की वीडियो को पूरा देख लेना। आपके माइंड में जो भी क्वेरी होगी IPO के रिगार्डिंग वो सब क्लियर हो जाएगी। हमने ऑब्जर्व किया है लोगों को काफी ज्यादा कंफ्यूजन है एंड इसी वजह से वो गलत तरीके से अप्लाई करते हैं एंड उन्हें अलॉटमेंट नहीं मिलता। तो आज सारे क्वेश्चन को वन बाय वन देखेंगे एंड इन सभी क्वेश्चन में कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपके माइंड में चल रहे होंगे। आज के बाद किसी को भी IPO के रिगार्डिंग कोई कंफ्यूजन या डाउट नहीं रहेगा, ये हमारा प्रॉमिस है आपसे। चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को सबके साथ शेयर याद से कर लेना। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस एंड आंसर्स की लिस्ट। हमने सारे क्वेश्चन जो भी आप सभी पूछते हैं वीडियोस में वो नोट कर रखे हैं। मैं क्वेश्चन पुट करूंगी और सर उनको क्लियर करते रहेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस एंड आंसर सेशन। सबसे पहले कुछ बेसिक क्वेश्चन है, उनको देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, जो लोग IPO में अप्लाई नहीं करते हैं उनके माइंड में ये आता है कि IPO में अप्लाई क्यों करना चाहिए।
देखिए, IPO में अप्लाई करने से नुकसान कुछ नहीं है, क्योंकि कोई चार्ज नहीं लगता, कोई फीस नहीं है, कोई पैसा कट भी नहीं होता है। आप जितनी भी अमाउंट से IPO एप्लीकेशन लगाएंगे वो अमाउंट कहीं जाती भी नहीं है, आपके बैंक अकाउंट के अंदर ही होल्ड होकर रह जाती है, मतलब एक जगह ब्लॉक हो जाती है। उस अमाउंट को आप चार छः दिन जब तक वो IPO ओपन रहेगा तब तक बस यूज नहीं कर सकते। एंड अगर आपको IPO में अलॉटमेंट मिल गया तो वो अमाउंट कट हो जाएगी और आपको उतनी ही वैल्यू के कंपनी के शेयर मिल जाएंगे। और अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिला तो जो अमाउंट ब्लॉक हुई थी ना वो वापस से आपके अकाउंट में अनब्लॉक होकर आ जाएगी। सिंपल।
इसका मतलब अगर किसी को IPO Allotment नहीं मिला तो उसका पैसा कहीं गया ही नहीं, ब्लॉक होकर वापस से अनब्लॉक हो गया। सभी को IPO में अप्लाई करना चाहिए फिर तो। तो क्या सभी IPO में अप्लाई करना होता है?
नहीं, ऐसा नहीं होता है। IPO में बेसिकली डिमांड एंड सप्लाई का गेम चलता है। अगर कोई कंपनी अच्छी है और उसने शेयर का प्राइस कम रखा है तो वहां डिमांड ज्यादा आ जाएगी, जिससे उस पर्टिकुलर IPO के प्रीमियम या कह सकते हैं GMP, grey market premium positive में हो जाएंगे। टेन परसेंट हो सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट या फिफ्टी परसेंट भी हो सकते हैं। तो ऐसे IPO जहां ग्रे मार्केट प्रीमियम काफी अच्छे होते हैं या पॉजिटिव में होते हैं वहां हम अप्लाई कर सकते हैं, वहां लॉस होने के चांसेस ना के बराबर होंगे। वहीं दूसरी तरफ अगर कंपनी का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, मतलब कंपनी के फाइनेंशियल अच्छे नहीं है, या कंपनी प्राइस हाई लेकर आई है IPO का, तो वहाँ डिमांड कम हो जाएगी क्योंकि लोग वहाँ अप्लाई नहीं करेंगे, जिससे प्रीमियम नेगेटिव में चले जाएंगे। ऐसे IPO से हमें दूर रहना चाहिए क्योंकि उनकी लिस्टिंग नेगेटिव में होगी और वहां आपको लॉस हो सकता है।
अच्छा सर, तो मैं समझ गई। जिस तरह शेयर को भी देख परख कर बाय करते हैं, उसी तरह IPO में भी हमें रिव्यू करके अप्लाई करना होता है। Sir, my next question is, IPO कितने टाइप के होते हैं?
IPO मेनली दो टाइप के होते हैं, main board IPO and SME IPO. Main board IPO में वो कंपनीज जिनका साइज बड़ा होता है वो आती है और SME IPO में वो कंपनी आती है जिनका साइज छोटा होता है।
तो ये बताइए कि मेन बोर्ड IPO में कितनी कैटेगरी से अप्लाई कर सकते हैं?
मेन बोर्ड IPO में हम तीन कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं। रिटेल कैटेगरी, जिसमें एप्लीकेशन पंद्रह हजार के करीब से लेकर दो लाख तक की वैल्यू से होती है। यहां ध्यान रखना, मैंने पंद्रह हजार के करीब वर्ड का यूज किया है, मतलब ये फिक्स पंद्रह हजार की नहीं होती है क्योंकि एक लोट की वैल्यू सभी IPO में अलग होती है। जनरली ये वैल्यू तेरह हजार से लेके पंद्रह हजार के करीब की होती है। एंड सेकंड कैटेगरी में आपको दो लाख से दस लाख की अमाउंट से अप्लाई करना होता है, इसको बोलते हैं small H N I category. And third category में आपको दस लाख से ऊपर के अमाउंट से अप्लाई करना होता है, इसको कहते हैं big H N I category.
But मैंने सुना है कि सभी अमाउंट से अप्लाई करने का फायदा नहीं होता, इसका क्या मतलब होता है फिर?
देखिए, IPO में अप्लाई लोट के अंदर होता है। एक लोट के अंदर फिक्स नंबर ऑफ शेयर होते हैं। जैसे मान लेते हैं कि एक लोट के अंदर बीस शेयर है और पर शेयर का प्राइस सात सौ रुपीज का है, तो एक लोट की वैल्यू बन गई चौदह हजार की। अब रिटेल कैटेगरी वालों को चौदह हजार की से लेकर दो लाख तक अमाउंट में अप्लाई करना होता है। बट अगर वो IPO रिटेल कैटेगरी में ओवर सब्सक्राइब हो गया ना, तो उनका मिनिमम अमाउंट जो होगा वही काउंट होगा। इसलिए रिटेल कैटेगरी वालों को एक लोट से अप्लाई करना चाहिए। अगर उससे ऊपर अप्लाई करेंगे ना तो वो आपका काउंट एक ही लोट होगा, फिर क्यों बेफालतू में आपको ज्यादा अमाउंट ब्लॉक करनी है। ये पॉइंट क्लियर हो गया। सेम इसी तरह स्मॉल एच एन आई वालों को भी दो लाख से जस्ट ऊपर जो मिनिमम वैल्यू बनती है लोट्स के अकॉर्डिंग उसमें अप्लाई करना चाहिए। जैसे यहाँ फोर्टीन थाउजेंड का एक लोट था तो फोर्टीन लोट की वैल्यू बन जाती है एक लाख छियानवे हजार और फिफ्टीन लोट की वैल्यू बन जाती है दो लाख दस हजार। And small H N I category के लिए हमें कम से कम दो लाख से ऊपर की एप्लीकेशन लगानी होती है, इसलिए हम यहाँ पे फिफ्टीन लोट की एप्लीकेशन लगाएंगे। इससे ऊपर भी लगा सकते हैं बट लगाने का फायदा नहीं है। मान लेते हैं आपने तीस लोट की एप्लीकेशन लगा दी जो बन जाती है चार लाख बीस हजार की, and small H N I category में IPO ओवर सब्सक्राइब हो गया तो आपकी काउंट वो दो लाख दस हजार की ही होगी। सेम इसी तरह बिग एच एन आई कैटेगरी वालों को भी दस लाख से जस्ट ऊपर की जो एप्लीकेशन बनती है उसी में अप्लाई करना चाहिए।
तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें हर कैटेगरी के अंदर जो मिनिमम अमाउंट की एप्लीकेशन होती है उसी में ही अप्लाई करना चाहिए। उससे ज़्यादा वैल्यू की एप्लीकेशन लगाने से कुछ फायदा नहीं होगा।
बस हम एक्स्ट्रा फंड को ब्लॉक कर लेंगे, जो किसी और एप्लीकेशन में भी यूज कर सकते हैं। अच्छा, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये सभी तरह की एप्लीकेशन को कहीं से अप्लाई कर सकते हैं?
Retailers and small HNI application को तो आप अपने डीमैट अकाउंट से जहां भी जिस भी ब्रोकर में आपने ओपन कर रखा है वहां से आराम से अप्लाई कर सकते हो। बट बिग एचएनआई के एप्लीकेशन के लिए आपको नेट बैंकिंग का यूज करना होगा, क्योंकि डीमैट अकाउंट से IPO एप्लीकेशन की लिमिट पांच लाख तक की है। पांच लाख से ऊपर की एप्लीकेशन लगानी है आपको तो आपको नेट बैंकिंग का यूज करना होगा। इसलिए बिग एचएनआई की एप्लीकेशन आप डीमैट अकाउंट से अप्लाई नहीं कर सकते, वो एप्लीकेशन हमेशा नेट बैंकिंग से ही करनी होगी।
एक क्वेश्चन और है, SME IPO में कितनी कैटेगरी होती है?
SME IPO में दो कैटेगरी में अप्लाई होता है, retail category and HNI category. SME IPO में एक लोट का साइज जो होता है ना, वो एक लाख से दो लाख के बीच का रहता है। इसलिए रिटेल कैटेगरी की एप्लीकेशन एक लोट की बनती है और उसकी वैल्यू बन जाती है एक लाख से दो लाख की, एंड वहीं एचएनआई कैटेगरी एप्लीकेशन दो लाख से ऊपर की बन जाती है।
अच्छा, ये बताइए, मेन बोर्ड IPO में किस कैटेगरी में हमें अप्लाई करने का फायदा होता है अगर हम अलॉटमेंट पे फोकस करें तो?
मेन बोर्ड IPO में अगर हम अलॉटमेंट की बात करें तो वो होता है लॉटरी सिस्टम से, तो इसमें retail category and big HNI category का अलॉटमेंट चांसेस काफी हाई रहता है as compare to small HNI का, क्योंकि वहां पे सब्सक्रिप्शन स्टेटस कम रहता है as compare to small HNI के।
बट किसी भी IPO का सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखते हैं तो वहां तो बिग एचएनआई का सब्सक्रिप्शन काफी ज्यादा रहता है, तो फिर आप कैसे कह रहे हो कि वहां सब्सक्रिप्शन कम रहता है बिग एचएनआई का?
ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें सभी को मेनली कंफ्यूजन रहता है। देखिए, ऑलमोस्ट सभी को यही लगता है कि अगर हम बिग एचएनआई यानी 10 लाख से ऊपर की एप्लीकेशन लगाते हैं तो हमें अलॉटमेंट 10 लाख के शेयर का मिलेगा, बट ऐसा नहीं होता है। एचएनआई कैटेगरी में चाहे आप स्मॉल एचएनआई में जाए या बिग एचएनआई में जाए, मतलब चाहे आप 2 लाख से अप्लाई करें या 10 लाख से अप्लाई करें, आपको अलॉटमेंट जो मिलेगा ना वो 2 लाख से मिलने वाला है।
तो फिर बिग एचएनआई में अप्लाई करने का क्या फायदा है?
अभी समझते हैं इसको भी। देखिए, आपको इतना क्लियर हो ही गया होगा कि 10 लाख बिग एचएनआई में अप्लाई करने से आपको अलॉटमेंट जो है ना वो 2 लाख का मिलने वाला है। तो बिग एचएनआई में जो भी सब्सक्रिप्शन स्टेटस होता है उसको 5 से डिवाइड करना होता है। जैसे मान लेते हैं IPO रिटेल कैटेगरी में 10 टाइम सब्सक्राइब हो गया है, स्मॉल एचएनआई में 48 टाइम सब्सक्राइब हो गया है एंड वहीं बिग एचएनआई के अंदर 45 टाइम सब्सक्राइब हो गया है। तो आपको फर्स्ट टू कैटेगरी रिटेल और स्मॉल एचएनआई में तो कुछ नहीं करना है, बट आपको बिग एचएनआई वाले फिगर को 5 से डिवाइड करना है, तो ये बन जाता है 9 का। इसका मतलब बिग एचएनआई कैटेगरी में 9 में से एक को अलॉटमेंट मिल जाएगा।
अच्छा, तो बिग एचएनआई का फायदा ये है कि वहां अलॉटमेंट के चांसेस काफी अच्छे रहते हैं as compare to small HNI के। इसीलिए जिनके पास फंड अच्छा रहता है उन्हें हो सके तो बिग एचएनआई की एप्लीकेशन लगानी चाहिए। अच्छा, माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज, तो क्या SME IPO में भी अलॉटमेंट लॉटरी सिस्टम से ही होता है?
नहीं, वहां रिटेल कैटेगरी में तो अलॉटमेंट लॉटरी सिस्टम से ही होता है, बट एचएनआई कैटेगरी में प्रपोर्शन बेस पे होता है। जैसे मान लेते हैं SME IPO में एचएनआई कैटेगरी 200 टाइम ओवर सब्सक्राइब हो गई है, तो आपको एक लोट लेने के लिए 200 लोट के लिए अप्लाई करना होगा। एंड SME IPO में एक लोट की वैल्यू 1 से 2 लाख की बनती है, तो 200 लोट के लिए अप्लाई करने के लिए आपको 2 से 4 करोड़ तक की एप्लीकेशन लगानी होगी। मतलब 2 से 4 करोड़ से अप्लाई करने पे आपको एक लोट मिलेगा अलॉटमेंट का। इसलिए SME IPO में भूल कर भी एचएनआई कैटेगरी में अप्लाई मत करना। SME IPO में हमेशा रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करना चाहिए। ये पॉइंट हमेशा आपके माइंड में सेव होना चाहिए।
बट बहुत लोग ये बोलते हैं कि अलॉटमेंट मिलता ही नहीं है, कितनी बार अप्लाई कर लिया तो क्या करें?
यार देखो, सीधी सी बात है, जो अच्छे IPO होंगे ना वो काफी हाई टाइम ओवर सब्सक्राइब हो जाएंगे, तो उनमें अलॉटमेंट के चांस काफी कम रहते हैं। बट आप ये देखिए कि कुछ चार्ज तो लग नहीं रहा आपका, तो फिर ठीक है ना, अप्लाई करते रहो, अगर मिल गया तो बल्ले बल्ले है, पैसा बन जाएगा। अदरवाइज हमारा कुछ गया तो है ही नहीं। अप्लाई ना करोगे तो भी फंड जो है वो आपके अकाउंट में ही रहने वाला है, तो बेटर यही है कि अप्लाई कर दो।
सबके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो हर IPO का रिव्यू करे, GMP चेक करें, सब्सक्रिप्शन देखते रहें। बताइए क्या करें फिर?
कोई बात नहीं, उसके लिए मैं हूं ना। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यहाँ आपको सब कुछ मिल जाएगा। आपको यहाँ वहाँ टाइम खराब करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम सभी अच्छे IPO के रिव्यू आपको टाइम से शेयर कर देते हैं, जिससे आप क्लियर रहो कि उसमें क्या करना है। And GMP and subscription detail आपको डेली मेरे Telegram Channel पे शेयर कर दी जाती है। तो बस आप सबकी ये टेंशन खत्म हो गई, एक ही जगह आपको सब कुछ मिल जाएगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना।
पर कुछ लोग ये बोलते हैं कि फर्स्ट डे में जब IPO ओपन होता है उसी टाइम अप्लाई करने से फायदा ज्यादा होता है as compare to last day में जब IPO काफी ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हो जाता है। क्या ऐसा है?
ये कंफ्यूजन भी काफी लोगों के माइंड में चल रहा है कि IPO जब ओपन होता है उस टाइम वो पूरा सब्सक्राइब नहीं होता है, उस टाइम अप्लाई करने से अलॉटमेंट के चांस बढ़ जाएंगे। एंड कुछ लोग तो ये भी सोचते हैं कि IPO में अगर हम प्री ओपन अप्लाई कर दे तो उससे भी हमारे अलॉटमेंट के चांस बढ़ जाएंगे। बट ये सब आपकी गलतफहमी है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। यार देखो, IPO में अलॉटमेंट का प्रोसेस जो होता है ना, वो IPO के एंड होने के बाद स्टार्ट होता है। इसलिए आप चाहे प्री ओपन में अप्लाई करो या फर्स्ट टाइम अप्लाई करो या लास्ट टाइम अप्लाई करो, सब एक ही बात है। IPO के एंड होने के बाद सारे एप्लीकेशन में से लॉटरी बेस पे Allotment डिसाइड होता है। बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि आपको अप्लाई हमेशा लास्ट डे में करना चाहिए, क्योंकि बड़े प्लेयर्स क्यूआईबी जो है ना वो लास्ट डे में अप्लाई करते हैं, तो वो कितना अप्लाई कर रहे हैं उससे काफी कुछ क्लियर होता है। क्योंकि मान लो आपने फर्स्ट डे अप्लाई कर दिया अच्छा GMP देख के और लास्ट डे तक GMP में सडन फॉल हो गया तो आप तो फंस गए ना। इसलिए लास्ट डे तक बस ऑब्जर्व करो एंड फिर अप्लाई करो अगर आपको सही लगे तो।
अलॉटमेंट चांसेस इंक्रीज करने की क्या ट्रिक होती है, क्या आप बताओगे?
देखिए, अलॉटमेंट चांस इंक्रीज करने की ऐसी कोई ट्रिक तो नहीं होती है, बट हाँ, अब लॉटरी सिस्टम से अलॉटमेंट मिल रहा है तो जितनी ज़्यादा एप्लीकेशन लगाओगे उतने चांसेस आपके बढ़ जाएंगे अलॉटमेंट के। फैमिली में सभी के नेम से अकाउंट ओपन कर लो एंड उसमें अप्लाई कर दिया करो, बट ध्यान रखना एक नेम से एक ही एप्लीकेशन लगानी है, एक नेम से ज़्यादा एप्लीकेशन लगाने की गलती मत कर देना, वो काउंट एक ही होने वाली है।
एंड मैंने सुना है फीमेल नेम से एप्लीकेशन मिलने के चांसेस ज्यादा होते हैं, तो क्या ऐसा रियलिटी में होता है क्या?
मुझे ऐसा लगता तो नहीं है, क्योंकि अलॉटमेंट जो होता है वो लॉटरी बेस पे होता है। अब उसके अंदर मेल और फीमेल की एप्लीकेशन को अलग थोड़ा ना करते हैं। बट ठीक है, अगर आपके मन में ये बात आई है तो तसल्ली के लिए आप फीमेल नेम से भी ट्राई कर लो। घर के अंदर मदर, सिस्टर, वाइफ या डॉटर के नेम से भी अकाउंट ओपन करके देख लो।
अगर किसी अकाउंट में काफी लॉन्ग टाइम से कोई अलॉटमेंट नहीं आया तो क्या करना चाहिए?
अगर काफी लंबे टाइम से अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिला है, लाइक आठ नौ महीने हो गए हैं या साल हो गया है, आपने सभी में अप्लाई किया है और आपको अलॉटमेंट नहीं मिला है, तो हो सकता है कि आपका डीमैट अकाउंट फ्रीज हो गया हो। तो उस केस में आप डिफरेंट ब्रोकर में न्यू अकाउंट ओपन करिए और उससे अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए। तो ऐसा करने से आपके चांसेस वापस से बढ़ जाएंगे अलॉटमेंट मिलने के।
अच्छा, एक बात बताइए, एक ये प्री ओपन IPO में सेलिंग कैसे होती है?
ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है एंड ऑलमोस्ट 90% लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं है। इस पॉइंट को ध्यान से समझना। आपने देखा होगा काफी बार कि IPO जब 10 बजे ओपन होता है ना, उसके बाद डाउन साइड में जाने लग जाता है और हम इसी उम्मीद से सेल नहीं करते हैं कि प्राइस वापस से ऊपर आएगा और हम सेल कर देंगे। तो इस तरह से काफी बार रिटेलर्स फंस जाते हैं, प्राइस ऊपर आता ही नहीं है और उन्हें जो लिस्टिंग के मिलना चाहिए वो मिलता नहीं है। एंड SME IPO में तो ऐसा ही होता है। इससे बचने के लिए आप प्री ओपन में सेल कर सकते हो। IPO ओपन 10 बजे होता है एंड प्री ओपन IPO में आपको सेलिंग बिड जो है ना वो 9:45 तक लगानी होती है, क्योंकि 9:45 पे IPO का लिस्टिंग प्राइस फिक्स हो जाएगा कि वो पर्टिकुलर IPO किस प्राइस पे ओपन होने वाला है। उससे पहले हम बिड लगा सकते हैं। अब इसमें कुछ केस बनते हैं, जैसे मान लेते हैं कि IPO का प्राइस 100 रुपए का है और प्रीमियम चल रहा है 20 रुपए का, एंड आप चाहते हो कि मुझे 10 रुपए मिल जाए प्रॉफिट के, मैं उसमें खुश हूं, तो आप एक काम कर सकते हैं कि 110 की सेलिंग बिड लगा दो पहले ही। अब IPO की लिस्टिंग 110 या उससे ऊपर की बनेगी, किसी प्राइस पे होगी, तो आपका ऑर्डर वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। जैसे मान लेते हैं कि IPO की लिस्टिंग 115 पे हो गई एंड आपने ऑर्डर लगाया 110 का, तो आपके शेयर 115 प्राइस में सेल हो जाएंगे, क्योंकि आप तो 110 प्राइस पे खुश थे ना, अब तो आपको 115 मिल रहे हैं। मतलब जो भी प्राइस आपने सेल में लगाया होगा, अगर उससे ऊपर प्राइस पे IPO ओपन हुआ तो जिस भी प्राइस पे IPO ओपन होगा उस प्राइस पे आपके शेयर जो है वो सारे सेल हो जाएंगे। बट अगर IPO 110 प्राइस से नीचे ओपन होगा तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा, वो कैंसिल हो जाएगा। ये बात भी ध्यान रखना। जैसे मान लेते हैं कि IPO ओपन 109 रुपए में हो गया है तो आपका वो ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। इस केस में आपको फिर 10 बजे जब IPO ओपन हो जाएगा उसके बाद फिर से ऑर्डर लगाने पड़ेंगे। आई होप आपको ये प्री ओपन IPO का फंडा जो है वो पूरा क्लियर हो गया होगा।
एक क्वेश्चन और लोग पूछते हैं कि SME IPO कुछ ब्रोकर अकाउंट में शो नहीं होता एंड कुछ में अलॉटमेंट मिलने के बाद लिस्टिंग पे सेल करने में एरर आता है।
हाँ, ऐसा होता है, मैंने भी काफी जगह देखा है। देखिए, मैं IPO एप्लीकेशन में हमेशा Zerodha या Upstox का यूज करता हूं, जिसमें मुझे आज तक कोई भी दिक्कत नहीं आई है। आराम से उसमें अप्लाई कर सकते हैं और लिस्टिंग के बाद वो आराम से सेल भी हो जाता है। बाकी सभी ब्रोकरेज अकाउंट के अंदर मैंने नोटिस किया है कि कभी कभार कुछ कुछ IPO के अंदर इशू दिखे गए हैं। कुछ IPO के अंदर लिस्टिंग के बाद सेल ऑर्डर नहीं लग रहे हैं। तो बेटर ये है कि आप भी Zerodha या Upstox में ही अकाउंट ओपन कर लो IPO एप्लीकेशन के लिए। इनमें Account Opening Link नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, उस लिंक से अप्लाई विद इन 5 मिनट में हो जाएगा और एक दिन के अंदर अंदर आपका अकाउंट ओपन भी हो जाएगा।
हमारे इस एफर्ट्स के लिए प्लीज वीडियो को लाइक एंड सबके साथ शेयर जरूर करिए। साथ में चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लेना। IPO के रिगार्डिंग आपके सारे क्वेश्चन को हमने यहाँ कवर कर लिया है। अभी भी आपके मन में कोई और क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट जरूर करना, आपकी क्वेरी को जल्द से जल्द सॉल्व कर दिया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंपॉर्टेंट stock market की इंफॉर्मेशन के साथ। Thanks everyone.